हे फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ आजकल के ट्रेंडिंग और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखने वाले shimmercake को बनाने का मेथड शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी इस shimmercake को बनाने का। साथ ही ये भी बताऊंगी कि क्या shimmercake का टेस्ट नॉर्मल केक के टेस्ट से अलग होता है और अगर आप होम बेकर हैं तो क्या आप रूटीन बेस पर shimmercake को बना करके सेल कर सकते हैं और साथ ही हाफ के जी के shimmercake की कॉस्टिंग भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, लाइट पिंक कलर की क्रीम से मैंने केक के ऊपर आइसिंग की है। मैंने ये कलर क्यों चुना मैं अभी आपको बताऊंगी। और जिगजैग स्क्रैपर की मदद से मैं इसके साइड में जिगजैग और ऊपर की तरफ पैटर्न बनाऊंगी, क्योंकि जब हम अपने shimmercake को बनाने के लिए इसके ऊपर ग्लिटर डालेंगे तो पैटर्न की होने की वजह से हमारा केक और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कैसे। तो यहाँ पर देखिए, साइड में और ऊपर मैंने दोनों तरफ जिगजैग पैटर्न बना लिए हैं। तो केक की आइसिंग हमारी हो गई है, पैटर्न भी बन गया है, इसे अभी साइड में रख देते हैं। shimmercake बनाने के लिए या फिर कोई भी ग्लिटर या लिक्विड अपने केक पर स्प्रे करने के लिए आजकल मार्केट में इस तरीके का ये बहुत ही आसान तरीके से पंप जो है वो अवेलेबल है। ये मुझे थ्री फिफ्टी रुपीज़ का मिला था। आजकल ट्रेंडिंग होने की वजह से मेरे पास भी शिमर और ग्लिटर के केक्स के ऑर्डर आ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पंप को लिया जाए। तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए पंप है, इसको पंप करने से आगे से इससे स्प्रे और लिक्विड वगैरह निकलता है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कैसे। इस तरीके से आप इसकी बॉटल को इसमें अटैच कर सकते हैं, ये देखिए। और जो अलग से हमारी बॉटल्स हैं उनके ऊपर एक कैप भी है, ताकि अगर आपका कोई मिक्सचर कभी बच भी जाए तो आप आसानी से उसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो हमारे पास टोटल ये चार बॉटल्स और एक पंप इसमें आता है। और आज इसी पंप की मदद से मैं अपने shimmercake को बनाऊंगी। मेरे पास ये देखिए लाइट पिंक और मैजेंटा शेड का ये ग्लिटर है। ये आपको आराम से एट्टी रुपीज़ में मार्केट में इजीली मिल जाएगा। ये एडिबल ग्लिटर होता है और इसी की मदद से हम अपने केक के ऊपर शिमर का इफेक्ट लाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो पंप के साथ बॉटल अटैच है, मैं उसी के अंदर स्पून की मदद से इस ग्लिटर को डाल रही हूँ। तो हाफ के जी के केक के हिसाब से मैं लगभग डेढ़ चम्मच ये ग्लिटर इसमें डाल रही हूँ। ज़रूरत के हिसाब से हम दोबारा भी ले सकते हैं, लेकिन हमें थोड़ा सा इसको ऊपर तक भरना होगा ताकि जो पंप का पाइप है वो आराम से इसके अंदर चला जाए। और इसी की मदद से हम स्प्रे करेंगे। तो अच्छे से इसको फिट कर लीजिएगा और ये हमारा पंप जो है वो रेडी है। अब केक को हम इस तरीके से रखेंगे और लगभग पाँच से सात इंच दूर हमें पंप को रखना है और धीरे-धीरे इसके ऊपर स्प्रे करना है। बहुत ज़्यादा जल्दी-जल्दी स्प्रे अगर आप करेंगे तो एक ही जगह पर ग्लिटर काफ़ी सारा गिर जाएगा। तो आप धीरे-धीरे घुमा-घुमा करके इसको स्प्रे कीजिएगा। बीच-बीच में आप अपने टर्न टेबल को भी रोटेट कर सकते हैं ताकि इवनली जो है ग्लिटर आपके केक के ऊपर आ जाए। मैंने इस ग्लिटर का कलर जो है वो रेड और पिंकिश शेड में लिया है, इसीलिए मैंने केक के ऊपर नीचे पिंक कलर की आइसिंग की थी। अगर आप वाइट केक के ऊपर रेड कलर का ग्लिटर डालेंगे तो उससे अच्छा इफेक्ट नहीं आएगा, नीचे से क्रीम जो है वो थोड़ी-थोड़ी दिखेगी। तो जब भी आप ग्लिटर वाला केक बनाएं, जिस भी शेड का ग्लिटर यूज़ कर रहे हो, केक के ऊपर भी आइसिंग उसी शेड से रिलेटेड होनी चाहिए।
तो यहाँ पर देखिए ऊपर नीचे साइड में टर्न टेबल को घुमा घुमा करके मैंने अच्छे से ग्लिटर इसके ऊपर डाल दिया है और केक पूरी तरीके से ग्लिटर से कवर हो गया है। शिमर का केक है, अब हम इसके ऊपर और ज़्यादा डेकोरेशन नहीं करेंगे तो सिंपली वाइट कलर की क्रीम से ही मैं एक पाइपिंग बैग के अंदर छोटा सा छेद कट करके ये पर्ल वाला बॉर्डर बना रही हूँ, ताकि हमारे ग्लिटर केक का जो इफेक्ट है वो ऐसा ही रहे। और ज़्यादा खूबसूरत दिखाने के लिए आप चाहें तो इस तरीके का कोई गोल्डन फ्लावर रख सकते हैं। मैं चाहती तो फ्रेंड्स इसके ऊपर एक क्रीम का भी फ्लावर बना सकती थी, कोई बड़ा सा रोज़, लेकिन मेरा ये केक जो था वो वेट के बराबर हो चुका था तो ज़्यादा डेकोरेशन करने से ये ओवर वेट हो जाता, इसीलिए मैंने ये गोल्डन फ्लावर इसके ऊपर प्लेस किया है। बहुत ही सुंदर देखिए केक लग रहा है। ये तो फ्रेंड्स हमारा एक मेथड हुआ shimmercake को डेकोरेट करने का, लेकिन अगर आप इस केक को किसी टीनेजर गर्ल के लिए बना रहे हैं तो आप इस तरीके का ये Pearl Crown Topper भी यूज़ कर सकते हैं। इस Pearl Crown Topper को मैंने घर में ही बनाया है। 20 से 30 रुपए में आप आराम से इसे घर में बना सकते हैं। अगर आप बनाना चाहते हैं तो इसका डिटेल मेथड मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी शेयर कर दिया है। तो इस तरीके से आप अपने शिमर वाले केक को अपनी चॉइस के हिसाब से, अपनी थीम के हिसाब से आप किसके लिए बना रहे हैं उस हिसाब से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने इस केक को फ्रेंड्स 15 इयर्स की एक गर्ल के लिए बनाया था और इसके लिए मैंने 550 रुपीज़ लिए फॉर हाफ के जी। ग्लिटर वाले या शिमर वाले केक के टेस्ट के बारे में अगर कहूँ हेल्थ वाइज तो मुझे कुछ ज़्यादा टेस्ट में इसके चेंज नहीं लगा। आप कभी कदार के लिए इस तरीके के केक ट्राई कर सकते हैं, पर हाँ रूटीन बेसिस पर आप इस तरीके के केक को खाना अवॉइड कीजिएगा। तो I hope आज का ये shimmercake का वीडियो आपको पसंद आया होगा, मेरी दी गई जानकारी आपके लिए यूजफुल रही होगी। तो तुरंत इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में दिया गया बेल आइकन दबाकर उसे ऑल पर क्लिक कीजिए। मैं फिर मिलूंगी ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।